नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। ऑसम कलेक्टिव्स में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं तुलसी को स्पर्श करने से पहले जान लें ये सही और गलत समय, अन्यथा बढ़ सकती हैं आपकी मुसीबतें। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें ताकि इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियाँ समय से आपको मिलती रहें। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अधिकांश हिंदू घरों में कम से कम एक तुलसी का पौधा जरूर होता है। मान्यता है कि घर में तुलसी का पौधा रखने से नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव कम रहता है। साथ ही ऐसा भी माना जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा रहता है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है और धन से जुड़ी समस्याएं दूर हो जाती हैं। शास्त्रों में यह भी बताया गया है कि माता तुलसी की नित्य दिन पूजा करने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों को आशीर्वाद प्रदान करते हैं। आइए जानते हैं कि तुलसी को छूते समय किन बातों का अधिक ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली बात, रात के समय न करें तुलसी को स्पर्श। vastushastra में बताया गया है कि सूर्यास्त के बाद तुलसी को नहीं छूना चाहिए। व्यक्ति अगर ऐसा करता है तो उसे धन से संबंधित समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए रात के समय न तो तुलसी का स्पर्श करें और न ही उसे जल चढ़ाएं, बल्कि संध्या पूजा के बाद पास में केवल एक दीपक जला दें। इस दिन दीपक जलाना शुभ होता है संध्या के समय। दोस्तों, अब बात करते हैं कि किस दिन करें तुलसी को स्पर्श। मान्यता है कि तुलसी के पौधे को प्रत्येक रविवार और एकादशी के दिन नहीं छूना चाहिए। साथ ही इस दिन तुलसी को जल चढ़ाना भी वर्जित है। ऐसा इसलिए क्योंकि कई मान्यताओं में एक मान्यता यह भी है कि एकादशी तिथि को तुलसी माता विष्णु जी के लिए निर्जला व्रत रखती हैं, इसलिए शास्त्रों में इस दिन के संदर्भ में यह मान्यता बताई गई है। इसके साथ ही दोस्तों, अब बात करते हैं तुलसी से जुड़े कुछ वास्तु उपायों के बारे में। vastushastra के अनुसार तुलसी को हमेशा घर के आंगन में ही लगाना चाहिए। साथ ही इन्हें किसी अंधेरे या अकेले स्थान पर न लगाएं। साथ ही हर व्यक्ति सुबह और शाम के समय तुलसी के सामने दीपक जलाएं और पौधे के आसपास सफाई जरूर रखें। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और आर्थिक स्थिति मजबूत रहती है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की जानकारी? अगर आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। और दोस्तों, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।